मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों, गोरा दिखना, सुंदर दिखना, स्मार्ट दिखना सभी चाहते हैं। एक कहावत है, अगर किसी का फेस ज़्यादा खूबसूरत ना भी हो, अगर उसका स्किन गोरा है, चेहरा गोरा है, तो वो सुंदर ही दिखता है, खराब कम से कम तो नहीं दिखता, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो। हम सभी भारतीय हैं और भारत में आयुर्वेद का एक खास प्रभाव है, होना भी चाहिए, क्योंकि आयुर्वेद से बहुत ही ज़्यादा फायदे मिलते हैं हमें। हमारे खाने पीने की चीज़ें हैं बहुत सारी इस तरह की, जिन्हें आप खाएंगे या अपने चेहरे पे अप्लाई करेंगे तो आप गोरे हो जाएंगे, आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी, स्किन टाइट रहेगी। तो आइए उन सब चीज़ों के बारे में जानते हैं जो हमारे घर के आसपास ही होते हैं, हमारे घरों में पाए जाते हैं, लेकिन हम इग्नोर करते हैं, नहीं खाते हैं। अगर उनका सही से हम उपयोग करें तो हमारी स्किन गोरी रहेगी, चेहरे के जो स्किन है वो टाइट रहेंगे और स्वस्थ रहेंगे। तो जानने के लिए पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखें। तो सबसे पहले मित्रों बताना चाहूंगा मैं नारियल के बारे में। नारियल में खाने से क्या होता है, रंग निखरता है। इसमें इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं जो कि चेहरे के रंगत को निखार देते हैं। इलेक्ट्रोलाइट्स बहुत सारे क्रीम में भी यूज किया जाता है, जो क्रीम आप बहुत महंगे होते हैं, खरीदते हैं, लेकिन फिर भी फायदे नहीं होते आप, क्योंकि उसमें और भी बहुत सारे केमिकल्स मिलाए जाते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे घर में ही, जो घर में पाया जाता है नारियल है, उसमें इलेक्ट्रोलाइट्स मिलेगा, जिससे कि चेहरे की रंगत जो है वो निखरती है। कच्चे नारियल की गिरी जो होती है वो सुबह शाम मिश्री के साथ खाएं आप। साथ ही कच्चे नारियल की मलाई, जो आप नारियल का पानी पियेंगे तो उस नारियल का जो अंदर का पार्ट होता है वो मलाई जैसा होता है, बिल्कुल मुलायम होता है। वो आप खरीद के लाएं, उसे चेहरे पे लगाएं और पूरा खरीद के लाएं और चेहरे पे लगाएं, बाकी फ्रिज में रख दें आप, और दूसरे दिन उसी नारियल को आप यूज कर सकते हैं। उसकी क्रीम लगाने से आपके चेहरे में एक अलग सी चमक आएगी और साथ ही स्किन भी आपकी टाइट रहेगी। दूसरा मित्रों बताना चाहूंगा मैं बादाम। बादाम में विटामिन होते हैं बहुत सारे, साथ ही स्किन वाइटनिंग कंपाउंड भी होते हैं इसमें। अगर आप तीन चार बादाम को पानी में भिगोकर सुबह में खाते हैं और इसका पेस्ट तैयार करके उसे फेस पे लगाते हैं और साथ ही बादाम का जो तेल होता है उसे अपने चेहरे पे मालिश करते हैं, तो आपको इससे बहुत ही ज़्यादा फायदा मिलेगा। बादाम में मौजूद स्किन वाइटनिंग कंपाउंड जो होते हैं वो चेहरे के स्किन को बहुत ज़्यादा स्वस्थ बना देते हैं। तो आप बादाम खाएं, इससे आपकी स्मरण शक्ति तो तेज होगी ही होगी, साथ ही चेहरे का स्किन भी दमकने लगेगा। उसके बाद मैं मित्रों बताना चाहूँगा पपीता। पपीते में विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जिसके कारण आपके चेहरे जो हैं वो स्वस्थ रहते हैं। अगर आप पपीते को खाएंगे तो आपका पेट साफ रहेगा। जिनका पेट साफ रहता है उनके चेहरे पे कभी भी मुहासे वगैरह नहीं आते। साथ ही अगर पके हुए पपीते का जो पार्ट होता है वो अगर आप अपने चेहरे पे लगाएंगे तो चेहरे की जो एक्स्ट्रा ऑयल होती है वो सभी निकल जाएगी और आपका चेहरा दमकता हुआ पूरा दिखेगा। तो आप पपीते को खाएं भी और साथ ही पके हुए पपीते को चेहरे पे भी लगाएं, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा मिलेगा। उसके बाद गाजर। गाजर में कैरोटीन होता है, साथ ही विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, विटामिन ए भी भरपूर मात्रा में होता है। आप सलाद में गाजर खाएं, या सलाद जितनी भी खाएं आप, किसी भी चीज़ का सलाद हो, अगर वो खाएंगे आप तो पेट साफ रहेगा। पेट जिनका साफ रहता है उनका मैं बार बार कहना चाहूँगा, उनके चेहरे दमकते हुए दिखते हैं। तो गाजर अगर खाएंगे आप तो आपके चेहरे दमकते हुए दिखेंगे। साथ ही गाजर के जूस को आप चेहरे पे लगाएं, इससे आपके चेहरे में एक अलग सी ग्लोनेस आएगी, चेहरा दमक उठेगा। उसके बाद हम बात करने वाले हैं केले की। केले में विटामिन ए, बी, ई और साथ ही बहुत सारे हेल्दी मिनरल्स भी होते हैं। रोज सुबह अगर आप एक पका हुआ केला खाएंगे तो आपके चेहरे दमकने लगेंगे। साथ ही केले को शहद में मिला के, केले को काट के उसे मसल लें और उसमें शहद मिला दें। शहद मिला के स्किन पे रेगुलर लगाने से आपके चेहरे दमक उठते हैं, उस पर जो मुहासे वगैरह होते हैं उससे आपको राहत मिलती है। तो मित्रों, इन चीज़ों का उपयोग करें जिससे आपके चेहरे दमकने लगेंगे और चेहरे स्वस्थ रहेंगे। तो मिलते हैं किसी अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक देखते रहें Dharma Shiksha. धन्यवाद।